आज के लेक्चर में हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर सेवन logarithm. इसमें देखिए जो चैप्टर सेवन है, इसको पढ़ने से पहले चैप्टर सिक्स Indices ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि Indices और logarithm ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं। देखिए वहाँ पर हमने क्या पढ़ा था, ये है मान लीजिए, इसे हम क्या पढ़ते हैं, ये है बेस, ये क्या है, बेस है। उसके ऊपर ये जो पावर होता है इसको हम क्या कहते हैं, पावर कहते हैं, एक्सपोनेंट कहते हैं, और क्या कहते हैं, इंडेक्स। क्या क्या कहते हैं, पावर, एक्सपोनेंट और इंडेक्स कहते हैं। और ये क्या होता है हमारा, ये होता है बेस। यहाँ पर देखिए logarithm में क्या होगा, इफ ए की power m, a raise to the power m is equals to n है, तब ये क्या होगा, then exponent m is called, ये जो m है ये क्या होता है, पावर है, एक्सपोनेंट है और क्या है ये, इंडेक्स है। Then exponent m is called the logarithm of logarithm of number n to a base a. क्या है यहाँ पर, एक्सपोनेंट m, एक्सपोनेंट m क्या हो गया, exponent m is equals to logarithm of number n to the base a. समझ में आया? देखिए यहाँ से देखते हैं, कोई नंबर है मान लीजिए यहाँ पर a, a की power m is equals to n है, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा बेस, ये क्या हो गया एक्सपोनेंट, और ये है हमारा नंबर। ये बेस है, उसके ऊपर पावर है, एक्सपोनेंट है, इज इक्वल्स टू कोई नंबर आ गया। अब इसको हम logarithm में कैसे लिखेंगे, देखिए हम क्या लिखते हैं, लॉग लिखते हैं। क्या लिखेंगे, लॉग। फिर देखिए जो बेस होता है, बेस होता है उसको हम यहाँ लिखेंगे, ये लॉग लिखा, नीचे क्या लिखेंगे यहाँ पर, बेस लिखेंगे। जो भी बेस होगा, ए है तो ए, थ्री है, फोर है, कुछ भी है, वो क्या हो जाएगा हमारा बेस, उसको यहाँ लिखेंगे। फिर क्या करेंगे, देखिए ये लिखा हमने बेस, अब हम लिखेंगे ये एन, क्या है ये, नंबर को लिखेंगे, ये हो जाएगा एन इज इक्वल्स टू, फिर क्या आएगा हमारा एक्सपोनेंट।
ये हो गया। समझ में आया क्या किया हमने? सबसे पहले बेस को लिखा, फिर ये नंबर को लिखा, इज इक्वल्स टू जो भी हमारा एक्सपोनेंट है, जो भी हमारा पावर है, उसको क्या करेंगे, इक्वल के राइट हैंड साइड लिखेंगे। आया समझ में? LOGARITHM कैसे लिखते हैं देखिए, और हम इसको पढ़ते कैसे हैं, log, log n to the base a। क्या कहेंगे, log, log n to the base a। Base a पर क्या है, n है। ये चीज आया समझ में? यही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है, the exponent m is called logarithm of number n base to a। Base क्या है, a है। इस बेस log a बेस है और यहाँ क्या है, number is equals to m। m क्या है हमारा, एक्सपोनेंट है या पावर है। आ गया समझ में? अब हम देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स, नोट कर लीजिए इसको। देखिए अगर हम इसको लिखें, जैसे 8 को क्या लिखेंगे, 8 को क्या लिख सकते हैं, 2 की पावर 3, ये लिख सकते हैं। 2 की पावर 3 यानी 2 है, पावर क्या है यहाँ पर 3 है, यानी 2 को हम क्या करेंगे, 3 बार मल्टीप्लाई करेंगे। ये हो गया 2 2 जा 4 2 जा 8 आ गया। ये यहाँ लिखा है 8 इज इक्वल्स टू 2 की पावर 3, ये लिखा हुआ है। ये किस फॉर्म में लिखा है, ये हमारा INDICES के फॉर्म में लिखा हुआ है। जो चैप्टर 6 हमने पढ़ा है INDICES, उस फॉर्म में लिखा है। अब देखिए हम इसको अगर LOGARITHM के फॉर्म में लिखते हैं, लॉग के फॉर्म में लिखते हैं, तो कैसे लिखेंगे, देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, लॉग लिखेंगे। फिर यहाँ पर देखिए बेस कौन सा होता है, ये हमारा बेस होता है। ये क्या होता है, बेस। ये होता है हमारा एक्सपोनेंट या पावर। ये हो गया बेस, तो बेस लिखेंगे यहाँ 2। क्या करेंगे, बेस लिखेंगे। फिर यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ आएगा हमारा नंबर, नंबर। फिर इधर क्या आएगा हमारा एक्सपोनेंट। आ रहा है समझ में? क्या किया हमने, लॉग लिखा, फिर यहाँ पर बेस, बेस के बाद यहाँ क्या लिखेंगे हम, नंबर लिखेंगे, और यहाँ हो जाता है हमारा पावर। एक और देखते हैं, जैसे 16 है, ये क्या है, 2 की पावर 4 है। इसको लॉग के फॉर्म में कैसे लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे लॉग, फिर अब क्या लिखेंगे, ये बेस है तो इसे हम यहाँ लिखेंगे बेस। अब यहाँ क्या आएगा, ये फोर, सॉरी ये क्या आएगा, सिक्सटीन इज इक्वल्स टू ये पावर यहाँ आ जाएगा फोर। क्या ध्यान रखना है, लॉग लिखना है, बेस लिखना है और पावर हमारी इक्वल के इस साइड रहेगी। पावर कहाँ रहेगी, इक्वल के इस साइड। अब देखिए ये हो गया हमारा बेस, पावर इधर चला गया, बचा कौन, ये सिक्सटीन, सिक्सटीन हमारा यहाँ पर आ जाएगा। आ रहा है समझ में, आ गया ये समझ में। यहाँ से देखिए हमारा logarithm का थ्योरी कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट लेक्चर में हम एक्सरसाइज सेवन ए सॉल्व करेंगे। Thank you for watching this lecture.